नमस्कार साथियों, कैसे हो आप सभी? बढ़िया ही होंगे। दोस्तों, अपने जो चैनल पे अपने जो विद्यार्थी नए हैं वो एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाला नोटिफिकेशन आपको निःशुल्क प्राप्त हो सके। चैनल को जरूरी नहीं है आप लाइक करो और करो, कोई जरूरी नहीं है, अपने सब्सक्राइब कर दीजिए और ऑल के जो बटन को दबा दिए ताकि आपको आने वाला नोटिफिकेशन निःशुल्क प्राप्त हो सके। तो ये आप कर दीजिएगा ताकि आपको कोई दिक्कत नहीं हो आपकी क्लास लेने में। तो अपनी ऑनलाइन क्लासेस लगाई जा रही है बिल्कुल फ्री, आपको कोई पैसा नहीं ले जा रहा है। तो अपने स्टार्ट करते हैं। आज मौसम विज्ञान का टॉपिक नंबर 5वां है, जिसमें हम पढ़ेंगे क्लाउड्स एंड it's type, यानी बादल व इसके प्रकार। देखेंगे कि बादल क्या होते हैं, क्या इसकी स्ट्रक्चर होती है और क्या इसके प्रकार होते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बादल। बादल क्या होते हैं? बादल तो देखिए, बादल एक स्ट्रक्चर नहीं होती जिसमें पानी होता है, या जिसे ये स्ट्रक्चर आप मान लीजिए तो स्ट्रक्चर होती है, इससे पानी पृथ्वी पर आता है, ये एक स्ट्रक्चर नहीं होती है। तो क्या होती है बादल? वास्तव में जल और वायु दोनों का मिश्रण होता है जो कि पृथ्वी पर से जाने वाले पानी से बनता है। कैसे? यह है वायु और जल का मिश्रण है, वायु प्लस जल का मिश्रण है, जल दोनों का क्या है, एक मिश्रण है। कौन? बादल। कैसे? मतलब वायु कहां से आई और जल कहां से आया? यह आता है वाष्पोत्सर्जन, वाष्पोत्सर्जन और वाष्पीकरण से, वाष्पोत्सर्जन प्लस वाष्पीकरण से। वाष्पीकरण से कैसे? जैसे समुद्र है, यहां पृथ्वी पर समुद्र है, तो यहां से जल उठेगा और वायुमंडल में चला जाएगा। और वाष्पोत्सर्जन से प्लांट से, प्लांट से क्या होगा? पौधों से वाष्पोत्सर्जन, पत्तियों से वाष्पोत्सर्जन होगा और यह वायुमंडल में आ जाएगा। यह तो होगा जल और वायु दोनों मिलकर एक संरचना का निर्माण करती है, उसे ही क्या कहते हैं? बादल कहते हैं। यानी बादल कुल मिलाकर कह दूं वायु और जल का मिश्रण है जो कि पृथ्वी से आने वाले वाष्पोत्सर्जन और वाष्पीकरण दोनों से जो जल आता है उससे और जल दोनों का एक मिश्रण है। इस प्रकार से बादल बनते हैं और वर्षा होती है। तो ये हो गए बादल की परिभाषा। अब देखते हैं इसके प्रकार, बादलों के कौन कौन से प्रकार होते हैं। वैसे तो बादलों के मुख्यतः बहुत सारे प्रकार होते हैं, लेकिन मेन मेन प्रकार है चार प्रकार जिनमें से एग्जाम में क्वेश्चन लगभग लगभग पूछा जाता है चारों में से। ठीक है, कितने? चार प्रकार। पहला है साइरस या सीरस बोल दो, सीरस या तीतरपंखी, तीतरपंखी बोल दो। दूसरा है कपासी मेघ, कपासी मेघ। तीसरा है निम्बोस्ट्रेटस, निम्बोस्ट्रेटस।
और चौथा है कुम्बुलोनिम्बस, कुम्बुलोनिम्बस या निम्बस। ये चार प्रकार के मुख्यतः बादल होते हैं इंपॉर्टेंट। पहले बात करते हैं साइरस की या तीतरपंखी की। तो ये बादल होते हैं सबसे ज्यादा ऊंचाई पे होते हैं, सर्वाधिक ऊंचाई पर होते हैं। कौन से बादल? तीतरपंखी या सिरस बादल होते हैं, वह सर्वाधिक ऊंचाई पर होते हैं। और इनसे वर्षा की उम्मीद बिल्कुल भी मत रखना, ये वर्षा कभी भी नहीं करेंगे। तो वर्षा रहित बादल, यानी कि इनसे वर्षा 1% भी नहीं होती है। ये हो गया आपके तीतरपंखी। अब है कपासी मेघ, इनसे वर्षा होती है, वर्षा होती है, ये कोई ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। अब है निम्बो स्ट्रेटस, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, मोस्ट है। प्रीपीजी 2019 में क्वेश्चन आया था इसमें से, निम्बो स्ट्रेटस में से, कि ऐसे कौन से मेघ व बादल है जिनसे कंटिन्यूस रेनफॉल होती है, यानी कि लगातार वर्षा होती है, तो वह है निम्बो स्ट्रेटस, यानी कि लगातार वर्षा करने वाले बादल, लगातार वर्षा करने वाले बादल। ठीक है, ऐसे कौन से बादल है जो लगातार वर्षा करते हैं, ये क्वेश्चन आया हुआ है प्रीपीजी 2019 में, मोस्ट है कि लगातार वर्षा करने वाले बादल कौन से हैं, तो वो है निम्बोस्ट्रेटस। अब है कुम्बुलोनिम्बस। कुम्बुलोनिम्बस बादल ऐसे बादल होते हैं जो आंधी तूफान, इसके अलावा ओलावृष्टि लाते हैं, या भारी वर्षा, इसके अलावा ओलावृष्टि और आंधी तूफान, आंधी तूफान लाते हैं। भारी वर्षा, ओलावृष्टि और आंधी तूफान लाने वाले बादल कौन से हैं? कुम्बुलोनिम्बस। ठीक है, ये हो गए आपके बादल व इसके प्रकार चारों मुख्यतः ये भी इंपॉर्टेंट है और ये भी इंपॉर्टेंट है, दोनों ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और बाकी ये आपको पता ही है ऊंचाई पर और वर्षा रहित, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है कपासी वाला। ये चार प्रकार हो गए आपके। अब आगे देखते हैं अगला टॉपिक, प्रिसिपिटेशन यानी कि वर्षण। बादल इसके प्रकार हो गए। अब देखते हैं प्रिसिपिटेशन यानी कि वर्षण, वर्षण। ठीक है, देखते हैं वर्षण क्या होता है। तो सुनिए, पृथ्वी पर जल का किसी भी रूप में पहुंचना, यानी कि बादलों से पृथ्वी पर जल का किसी भी रूप में पहुंचना क्या कहलाता है? वर्षण। जैसे ये बादल है, क्या है? बादल है, और ये अपनी पृथ्वी हो गई, पृथ्वी की सतह हो गई, इस पर जल आएगा नीचे बरसात के रूप में या किसी भी रूप में आएगा।
किसी भी रूप में आएगा तो वो क्या हो गया? वर्षण। मतलब किसी भी रूप में, मतलब वर्षा के रूप में हो सकता है, सनो के रूप में हो सकता है, ड्रिजल के रूप में हो सकता है, ओलो के रूप में हो सकता है, किसी भी रूप में आ सकता है। किस पर? पृथ्वी पर, बादलों से जल, तो वो हो गया वर्षण या प्रेसिपिटेशन, यानी कि एक ब्रॉड टर्म हो गया, यानी जो वर्षा, ओले, ड्रिजल वो सब है वह वर्षण में आती है। किसमें आती है? वर्षण में। मतलब ये लॉन्ग टर्म हो गया और वर्षा वगैरह ये शॉर्ट टर्म हो गया। यह आ सकती है वर्षा के रूप में, ठीक है, बरसात के रूप में आ सकती है। इसके अलावा ड्रिजल के रूप में आ सकती है, कौन? प्रेसिपिटेशन या वर्षण। इसके अलावा सनो के रूप में आ सकती है। इसके अलावा यह ओलो के रूप में आ सकती है। इसके अलावा यह फोग के रूप में आ सकती है। इसके अलावा यह आइस के रूप में आ सकती है। ये सभी, इन सभी को मिलाकर किस क्या कहते हैं? वर्षण। यानी वर्षण के ही प्रकार है ये, मतलब ये जो मैं बताया है ये वर्षण के ही प्रकार है। अगर वर्षा की बूंदों का आकार, मतलब प्रेसिपिटेशन में जो जल आ रहा है उन जल की बूंदों का आकार 0.5 से 4 mm तक हुआ, 0.5 से 4 mm तक हुआ बूंदों का आकार, तो वह होगी वर्षा। वो क्या कहलाएगी? वर्षा, अन्यथा नहीं कहलाएगी। और अगर जल की बूंदों का आकार 0.5 mm से कम हो तो वह कहलाएगी ड्रिजल। और अगर यह 4 से 6 mm से अधिक हो तो वह होगा ओला। और ये सभी किसके प्रकार हैं? प्रेसिपिटेशन या वर्षण। ये हो गया आपके वर्षण, बता दिया मैंने कंप्लीटली वर्षण को। अब रेनफॉल है, रेनफॉल या रेन, मैंने बता दिया रेनफॉल या वर्षा कि जब जल की बूंदों का आकार 0.5 से 4 mm के मध्य हो तो वो क्या होगी? वर्षा कहलाएगी। ठीक है। अब है वर्षा कौन कौन से स्थान या कौन कौन से भागों में कितनी कितनी होती है, तो इंपॉर्टेंट है। जो विश्व है उसमें होती है 1000 mm वर्षा। भारत है उसमें होती है 1194 mm। इसके अलावा राजस्थान है उसमें होती है 575 mm। ये mm में है, सेंटीमीटर में दूसरे आएगी। इसको ये सेंटीमीटर में लिखो तो 57.5 सेंटीमीटर आ जाएगा। इसी प्रकार इनके आते रहेंगे। अब है जो वर्षा है, मैंने आकार बता दिया, बूंदों का आकार, और विश्व में होती है 1000 mm, भारत में होती है 1194 mm और राजस्थान में होती है 575 mm। ठीक है।
ये इंपॉर्टेंट है भारत वाला और राजस्थान वाला भी इंपॉर्टेंट है, विश्व वाला जनरली नहीं पूछा जाता है। ये प्री पीजी नहीं jet में कई बार पूछा हुआ है, स्पेशली 2016 में पूछा हुआ क्वेश्चन है कि भारत में कितनी वर्षा वार्षिक वर्षा होती है। ये है मैंने बताई है वार्षिक वर्षा, वार्षिक वर्षा यानी कि एनुअल रेनफॉल, ठीक है। ये हो गया। इससे संबंधित टर्म्स है कुछ, एक तो रेनी डे, रेनी डे, एक होता है crop rainy day, crop rainy day, ठीक है। समझिए, अगर एक दिन में यानी कि 24 घंटों में, 24 घंटे में वर्षा होती है 2.5 mm से अधिक, 2.5 mm से अधिक वर्षा होती है तो वह दिन क्या कहलाएगा? Rainy day. मतलब एक दिन में यानी कि 24 घंटे में अगर वर्षा होती है 2.5 mm से अधिक तो वह दिन रेनी डे कहलाएगा। और अगर एक दिन में यानी कि 24 घंटे, 24 घंटों में वर्षा होती है 5 mm से अधिक तो वह दिन क्या कहलाएगा? Crop rainy day. समझ गए? ध्यान रखना, इसमें अक्सर ज्यादा है तो 5 mm से अधिक और इसमें कम है तो 2.5 mm से अधिक, ये ध्यान रखना, ठीक है। 2.5 है, इधर ज्यादा अक्षर है तो 5 हो गए, ठीक है। अब देखते हैं आगे रेनफॉल में एक तो एसिडिक रेनफॉल और एक देखते हैं आर्टिफिशियल रेन, यानी कि आर्टिफिशियल रेनफॉल, आर्टिफिशियल रेन यानी कि कृत्रिम वर्षा। क्या होता है कृत्रिम वर्षा, देखते हैं। ये कोई बादल है, क्या है? एक बादल। यहाँ पे किसान वेट कर रहा है, बरस जा बरस जा, नहीं, लेकिन नहीं बरस रहा है, तो इसको कृत्रिम रूप से रसायन डाला जाता है इस पर और फिर वर्षा होती है, तो उसको बोलते हैं कृत्रिम या आर्टिफिशियल रेन। रसायन डाला जाता है, वो रसायन कौन सा है? यानी कि केमिकल डाला जाता है बादलों के ऊपर, फिर वर्षा होती है। अगर रसायन के रूप में AgI और NaCl, AgI डालेंगे तो वह ठंडी बरसात होगी, और अगर NaCl डालेंगे तो कौन सी बरसात होगी? गर्म बरसात। AgI या ठोस CO2 या शुष्क बर्फ बोल दो, शुष्क बर्फ भी आप डाल सकते हैं। अगर ये केमिकल डाला आपने, सिल्वर आयोडाइड या शुष्क बर्फ, तो आपके वर्षा होगी ठंडी वर्षा, ठंडी वर्षा। और अगर आपने ऊपर बादलों के ऊपर NaCl डाला तो आपकी होगी गर्म वर्षा, गर्म वर्षा, ये हो गई आपके कृत्रिम रूप से वर्षा। दोबारा से एक बार देख लीजिए, बादल है, कृत्रिम रूप से अपन ऊपर रसायन डालते हैं और फिर जो वर्षा होती है उसको आर्टिफिशियल रेन कहते हैं। कैसे रसायन कौन से? 1 और 2। पहला रसायन AgI और शुष्क बर्फ डालते हैं तो ठंडी बरसात होगी, और अगर NaCl डालते हैं तो गर्म बरसात होगी। ये हो गई आपके आर्टिफिशियल रेन। अब देखते हैं एसिडिक रेन, यानी कि अम्लीय वर्षा। अम्लीय वर्षा, एसिडिक रेन, अम्लीय वर्षा। देखते हैं अम्लीय वर्षा क्या होती है। ऐसी वर्षा जिसमें घुले हुए क्या वो होते हैं अम्ल, और उसका पीएच मान क्या होता है 4.5 से कम होता है, वो क्या कहलाती है? अम्लीय वर्षा। जिसमें क्या घुले हुए होते हैं? अम्ल। क्या घुले होते हैं? अम्ल, और उसका पीएच मान क्या होता है 4.5 से कम, और क्या होती है वो? अम्लीय वर्षा। अब देखते हैं अम्लीय वर्षा के लिए गैसें कौन कौन सी जिम्मेदार होती है, और वह अम्लीय वर्षा कैसे होती है। गैसें तो एक तो होती है SO2 और एक होती है NO2। ये गैसें जिम्मेदार होती है और अम्लीय वर्षा के लिए ये इंपॉर्टेंट है। देखिए अपने अम्ल घुले हुए होते हैं, अम्लीय वर्षा कहलाती है और पीएच मान 4.5 से कम हो और गैसें ये हैं। अब देखते हैं अम्लीय वर्षा कैसे होती है, क्या प्रोसेस होती है अम्लीय वर्षा की। तो अपने उद्योगों से निकली हुई SO2 है, SO2 निकलती है कहाँ से? उद्योगों से, और वह क्रिया करती है H2O से और बनाती है H2SO4। और H2SO4 क्या है? एक अम्ल, और अम्ल है तो यह अम्लीय वर्षा करेगा। ठीक है। अब जो वायुमंडल है उसमें नाइट्रोजन होती है, वह क्रिया करती है ऑक्सीजन से और क्या बनाती है? NO2, और वह NO2 क्रिया करती है जल से और बनाती है HNO3, यानी कि नाइट्रिक अम्ल, यानी कि अम्ल है एक HNO3 और अम्ल है तो ये वर्षा करेगा अम्लीय। इस प्रकार से ये अम्लीय वर्षा होती है जिसका पीएच मान क्या होता है 4.5 से कम, जिसमें अम्ल घुले हुए होते हैं। कौन कौन से? H2SO4 और HNO3। ठीक है। अब देखते हैं आगे पढ़ते हैं। एक तो है इवापोरेशन, मतलब ये टॉपिक कंप्लीट हो गया यहां तक। अब अगला टॉपिक रहेगा हमारा इवापोरेशन। एक तो है इवापोरेशन, एक होता है ट्रांसपायरेशन, एक होता है ईटी यानी कि इवापोट्रांसपायरेशन, इवापोट्रांसपायरेशन, इवापोट्रांसपायरेशन। ठीक है, यानी कि ईटी, दोनों का मिला हुआ रूप। यह एक भौतिक क्रिया है, कौन सी? इवापोरेशन। और ये क्या है? एक जैविक क्रिया। और ये क्या है? जैविक और भौतिक दोनों, यानी कि जैव भौतिक क्रिया, तीनों समझिए एक साथ। इसको बोलते हैं हिंदी में वाष्पीकरण, इसको बोलते हैं वाष्पोत्सर्जन और इसको बोलते हैं वाष्पन वाष्पोत्सर्जन। ठीक है, ये भौतिक, ये जैविक और ये जैव भौतिक क्रिया है। अब देखिए इवापोरेशन या वाष्पीकरण क्या होता है। वाष्पीकरण होता है निर्जीव वस्तुओं से जल का वायुमंडल में उड़ना, क्या कहलाता है? वाष्पीकरण या इवापोरेशन। कैसे? जैसे समुद्र से जल उड़ के वायुमंडल में चला गया, या नदियों से या तालाबों से या मिट्टी यानी कि जो सोइल है वहां से उड़ के कहाँ चला गया? वायुमंडल में, तो वो क्या हुआ? इवापोरेशन। और अगर सजीव वस्तुओं से यानी कि जैसे प्लांट से, पौधों से या वनस्पति से जल उड़कर वायुमंडल में चला जाता है तो वह वाष्पोत्सर्जन होता है। अगर दोनों से यानी कि वनस्पति यानी कि पौधों और निर्जीव वस्तु जैसे फार्म पॉन्ड वगैरह से, समुद्रों, ओशियन वगैरह, मिट्टी, दोनों से मिलकर वाष्पोत्सर्जन के रूप में या वाष्पीकरण दोनों के रूप में अगर जल उड़ता है तो वह क्या होता है? ईटी। देखते हैं इसमें वाष्पोत्सर्जन वाष्पीकरण में अगर मिट्टी से यानी कि सोइल से या समुद्र से या तालाब से, नदी से आदि से जल क्या होता है? उड़ता है, वायुमंडल में चला जाता है, तो वह क्या हुआ? इवापोरेशन। और इवापोरेशन मापा जाता है इवापोरीमीटर, इवापोरीमीटर। ठीक है, अब है ट्रांसपायरेशन। ट्रांसपायरेशन मापा जाता है पोटोमीटर। ठीक है, ट्रांसपायरेशन क्या होता है? कोई प्लांट है, पौधा है, क्या है? पौधा, और पौधे से जो जल उड़ता है वाष्पन के रूप में या जल वाष्प के रूप में, पौधे में भी कहाँ से? पत्तियों से मेनली, और पत्तियों में भी कहाँ से? स्टोमेटा यानी कि रंध्रों से उड़कर वायुमंडल में चला जाता है जल, उसे क्या कहते हैं? ट्रांसपायरेशन। और दोनों से यानी कि सोइल यानी कि मिट्टी प्लस वनस्पति, वनस्पति दोनों से जल उड़कर वायुमंडल में जाता है तो वह क्या होता है? ईटी यानी कि वाष्पन वाष्पोत्सर्जन। और यह मापा जाता है लाइसीमीटर से, लाइसीमीटर से। यह हो गया आपके आज का मौसम विज्ञान का टॉपिक नंबर 5वां। धन्यवाद दोस्तों।